Hey what's up guys, welcome to the channel guys. आज मैं लेके आया हूँ फिर दोबारा आपके लिए फाइनेंशियल अपडेट जो कि कल हुए हैं, सारी इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो कि आपके लिए जाननी बहुत ज़रूरी है सेल्फ अवेयरनेस के लिए। तो चलिए गाइस, बिना किसी देरी के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस यहाँ पे सेंसेक्स निफ्टी की अगर मैं बात करूँ तो एक परसेंट दोबारा से डाउन रहा है कल की डेट में, रेड में क्लोज हुई है मार्केट। टॉप गेनर्स की अगर मैं बात करूँ तो वो है UPL, Reliance, Titan, HDFC bank और आईटीसी। तो यहाँ पे गाइस कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है रिलायंस और HDFC bank के बारे में। तो यार रिलायंस की अगर मैं बात करूँ तो उनका जो रिज़ल्ट है वो फ्राइडे को आने वाला है, जो कि कंपनी ने अनाउंस किया था कल। और यहाँ पे काफ़ी ऐसी मीडिया रिपोर्ट्स हैं कि jio mart जो है वो अब whatsapp पे अवेलेबल होगा। ये खाली रिपोर्ट्स हैं, इसके ऊपर कोई कंफर्मेशन अभी तक नहीं है। HDFC bank ने अपने रिजल्ट्स जो हैं वो अनाउंस किए हैं गाइज़। तो यहाँ पे मैं रिजल्ट पे बाद में आऊँगा, उससे पहले देख लेते हैं निफ्टी के टॉप लूजर्स। तो यहाँ पे Tata Motors, Tata Steel, ONGC, Hindalco और सन फार्मा। यहाँ पे अगर मैं टाटा स्टील की बात करूँ तो यहाँ पे कंपनी ने फ्राइडे को बोला था कि जो इंडिया ऑपरेशंस का आउटपुट है वो थ्री परसेंट अप हुआ है, जो कि four point six million tons है। तो यहाँ पे डेफिनेटली ये तो पता नहीं कि भाई स्टॉक का प्राइस डाउन क्यों है। तो अगर मैं बात करूँ HDFC results के बारे में तो गाइज़ यहाँ पे बैंक का जो प्रॉफिट है वो एटीन परसेंट अप रहा है। तो यहाँ पे जो नेट प्रॉफिट रिपोर्ट किया है बैंक ने वो किया है eight seven five eight crore in December, जो कि एटीन परसेंट अप है सेम क्वार्टर 2019 ईयर के हिसाब से। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ नेट इंटरेस्ट इनकम की, देखिए नेट इंटरेस्ट इनकम होती क्या है एग्जैक्टली, वो वो इनकम होती है जो कि difference between interest paid out by bank on the deposit and interest earn. मतलब कि देखो एक एसेट है एक लाइबिलिटी है, तो लाइबिलिटी में तो बैंक को इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा, लेकिन एसेट में इंटरेस्ट आएगा, तो उसको अगर हम सब्ट्रैक्ट कर दें तो उसको बोलते हैं हम नेट इंटरेस्ट इनकम। तो यहाँ पे ये फिफ्टीन परसेंट अप है। अगर मैं बात करूँ इसके ग्रॉस एनपीए रेशो के बारे में तो वो पॉइंट एट परसेंट है। अगर मैं कंपेयर करूँ इसको वन पॉइंट ज़ीरो एट तो ये भी काफ़ी अच्छी फिगर्स निकल के आई हैं। तो डेफिनेटली शेयर का प्राइस जो है ये जो है वन फाइव ज़ीरो टू तो जो था वो क्लोज़ हुआ था। तो यार यहाँ पे बात करते हैं हम ग्रॉस एनपीए रेशो के बारे में। देखिए ग्रॉस एनपीए, एनपीए क्या होता है, नेट, नेट परफॉर्मिंग एसेट्स या नॉन परफॉर्मिंग एसेट, आप कमेंट सेक्शन में लिखो। तो देखिए नॉन परफॉर्मिंग एसेट होता है एनपीए का मतलब। तो यहाँ पे total amount of loans that have been classified as NPA by the bank. तो जो bad loans versus good loans की वो जो रेशो होती है उसको बोलते हैं हम एनपीए रेशो। यहाँ पे फ्रैंकलिन की तरफ से गाइस काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ आ रही है। आपको ध्यान होगा कि फ्रैंकलिन के जो छः स्कीम थी उसको फ्रैंकलिन ने वाइंड अप किया था और उसका काफ़ी सारा इशू चल रहा था कि वो लोग इन्वेस्टर को पैसा लौटा सकते हैं या नहीं लौटा सकते। काफ़ी सारे इन्वेस्टर्स ने केस भी किया हुआ था। तो इस पे यहाँ पे लास्ट ईयर यानी दिसंबर में वोटिंग हुई थी, जिसमें डिसाइड करना था कि भाई इन्वेस्टर्स को ही कि फ्रैंकलिन ने ई वोटिंग करवाई थी, जिसमें उन्होंने बोला था कि आप वोट डालें अगर आपको पैसा चाहिए या फिर बाद में चाहिए। तो यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि काफ़ी सारे इन्वेस्टर्स ने इनके फेवर में वोट डाला है कि भैया इसको वाइंड अप कर दो और जो भी कैश आपके पास पड़ा है उसको लौटा दो जल्दी से जल्दी। तो यहाँ पे गाइस नेक्स्ट जो अपडेट है वो है पिरामल ग्रुप की तरफ से। तो यहाँ पे DHFL बिडिंग राउंड में पिरामल ग्रुप जो है उन्होंने उनकी जीत हुई है बेसिकली, तो वो एक्वायर करेंगे DHFL को। तो यहाँ पे 94% जो थे वो जो लेंडर्स थे उन्होंने पिरामल ग्रुप को वोट किया है। वैक्सीनेशन का स्टार्ट हो चुकी है यहाँ पे india में, तो डेफिनेटली वैक्सीनेशन का काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है ये। तो यहाँ पे वैक्सीनेशन जो है वो स्टार्ट हो चुकी है। अगर मैं बात करूँ IRFC IPO के बारे में, तो IRFC IPO जो है वो point six five time percent subscribe हुआ है डे वन पे। तो इसमें अगर पैसा लगाना है तो आप गाइस देख सकते हैं यहाँ पे आप सारी की सारी फिगर्स देख सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि इसमें मैं स्पेशल डेडिकेटेड वीडियो लाऊं तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता देना। तो ये हमने कल की वीडियो में भी कवर किया था कि फ्यूल जो प्राइस हैं वो काफ़ी हाई हो चुके हैं। तो अगर हम बात करें अब डेली चेंज की गोल्ड सिल्वर यूएसडी आईएनआर, तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पे कि गोल्ड सिल्वर भी नीचे रहे हैं कल और अमेरिकन मार्केट्स भी नीचे रही हैं। तो गाइस ये थी पूरी की पूरी अपडेट आज के लिए। तो ठीक 12 बजे मैं आपके लिए वीडियो लेके आता हूँ, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो और नोटिफिकेशन का लिंक दबा दो ताकि आप अपडेट रहें। साथ ही साथ काफ़ी सारी प्लेलिस्ट में वीडियोस हैं mutual fund stock market conceptual से रिलेटेड, वो भी आप चेक के चेक कर सकते हैं कि लाइव इन्वेस्टमेंट कैसे करते हैं और जितने भी सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स होते हैं। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.